दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में। तो दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं भूख को तेज़ी से बढ़ाने का घरेलू देसी तरीका, जो बेहद ही फ़ायदेमंद है। आप अपने घर में रखे सामान से इस नुस्खे को बना करके अपनी भूख को बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों, जो लोग परेशान हैं, उनको भूख नहीं लगती है, उनके सामने खाना होता है लेकिन खाने का मन नहीं करता है, तो उनको करना ये है कि चार से पाँच काली मिर्च के दाने लेने हैं, जो आसानी से आपके रसोई घर में मिलेंगे, और छोटा सा मैशर लेके उसमें डाल करके इसको कूट कर बारीक सा पाउडर सा बना लेना है। काफ़ी ज़्यादा इजी मैं रेमेडी आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। तो फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। ये देखिए, इस तरीके से हमने काली मिर्च का पाउडर बना लिया है। इसको हम इस्तेमाल करने वाले हैं इस नुस्खे में, और उसके लिए हमें लेना है एक नींबू। अगर आपके पास नींबू नहीं है, आपके पास संतरा है, ऑरेंज है, तो आप उसका जूस भी ले सकते हैं, या फिर आपके पास मौसमी है तो आप उसका रस भी ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे नींबू का इस्तेमाल किया है। नींबू क्या करता है, हमारे पेट की अच्छे से सफाई करता है, जो कि जब हमारा पेट साफ़ होगा तो हमारे पेट को खाना भी खाने का मन होगा। तो फ्रेंड्स, हमने इसमें लेना है काली मिर्च का जो पाउडर बनाया था उसको इसमें मिला लेते हैं। मिलाने के बाद में हमें इसमें एक चीज़ और लेनी है। दोस्तों, मैं फिर से आपसे बोलूँगी कि ये नुस्खा जो है बहुत ही फ़ायदेमंद है, आप एक बार ज़रूर करके देखें, पहले दिन से ही आपको आराम मिलेगा। इसके बाद में हमें लेना है काला नमक दो चुटकी या फिर सेंधा नमक। इन दोनों नमक के अलावा आप इसमें कोई सा भी नमक इस्तेमाल कर सकते हैं। मिलाने के बाद में हमारी ये रेमेडी तैयार हो चुकी है। इसको लेने का तरीका, टाइम भी मैं आपको बताऊंगी, तो प्लीज़ वीडियो को ज़रा ध्यान से देखिए। तो आपको इसको लेना है सुबह सुबह खाली पेट, जब आप सुबह को उठेंगे, फ्रेश होंगे, नाश्ता करने से पहले आधा घंटा पहले आपको इस रेमेडी को ले लेना है। लगभग तीन दिन तक करके देखिए, तीन दिन में ही आपकी भूख इतनी ज़्यादा बढ़ जाएगी कि आप खुद हैरान रह जाओगे।